दोस्तों, अगर आप अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड भूल गए और आप अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं, तो आपको करंट पासवर्ड भी याद नहीं है, क्योंकि करंट पासवर्ड के बिना फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को चेंज नहीं कर पाएंगे, तो आज की video में आपको फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड चेंज करने का प्रोसेस बताने वाला हूं। अगर आपको करंट पासवर्ड भी नहीं पता है आपका, तो करंट पासवर्ड के बिना कैसे पासवर्ड को चेंज करेंगे, तो पूरा प्रोसेस आपको मोबाइल की स्क्रीन पर लाइव सिखाने वाला हूँ। बस video को ध्यान से देख लेना और चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी आज की video से। क्योंकि आपको जब करंट पासवर्ड नहीं पता है तो पासवर्ड को चेंज आप कैसे करेंगे, तो पूरा सॉल्यूशन आपको आज की video में मिलने वाला है। तो यहाँ पर आपको सामने मोबाइल फोन की स्क्रीन दिख रही होगी। सबसे पहले आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। पहले फेसबुक एप्लीकेशन ओपन किया और मैं यहाँ पर यहाँ पर आपको एक बार पासवर्ड चेंज करने का प्रोसेस दिखाता हूँ क्या है। राइट साइड में आपको थ्री लाइन्स दिखेगी, थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है। अब आपको ऊपर ऊपर सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा, सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर ऊपर अकाउंट सेंटर का ऑप्शन खुलकर आएगा। यहाँ पर अकाउंट सेंटर पर क्लिक कर देना है। अकाउंट सेंटर पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जैसे Instagram का भी पासवर्ड अगर आपने चेंज किया होगा तो सेम इंटरफेस आपको दिख रहा होगा। अकाउंट सेंटर है जो Instagram और फेसबुक दोनों का सेम है। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे चलना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का, तो पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करते ही आपको चेंज पासवर्ड का ऑप्शन दिख जाएगा, ऊपर ही ऊपर चेंज पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अपने अकाउंट को आपको सेलेक्ट कर लेना है, आपका फेसबुक अकाउंट कौन सा है उसका आपको पासवर्ड चेंज करना है। फेसबुक पर क्लिक किया। अब यहाँ पर आपको करंट पासवर्ड मांग रहा है और न्यू पासवर्ड और रीटाइप न्यू पासवर्ड का ऑप्शन है। यहाँ पर आपको ये पासवर्ड डाल देना है, लेकिन सबसे पहले आपको करंट पासवर्ड डालना पड़ेगा। करंट पासवर्ड तो हमें याद है ही नहीं। अब करंट पासवर्ड याद नहीं है तो आपको क्या करना है मैं बता देता हूँ। इसको एक बार मिनिमाइज कर देते हैं। वैसे मिनिमाइज कर दिया। अब आपको अपने मोबाइल में जीमेल एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जीमेल एप्लीकेशन ओपन किया। अब राइट साइड में आपको अपनी प्रोफाइल वाला आइकन दिखेगा जीमेल में, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको गूगल अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा या फिर मैनेज your Google account का ऑप्शन दिखेगा। दोनों में से कोई भी ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और गूगल अकाउंट में एंटर हो जाना है। गूगल अकाउंट में एंटर हो गए। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखेंगे, होम है, पर्सनल इन्फो है, डेटा एंड प्राइवेसी है और इसी के बगल में है सिक्योरिटी का ऑप्शन। तो सिक्योरिटी पर आपको क्लिक कर देना है। सिक्योरिटी पर क्लिक करने के बाद आपको लास्ट लास्ट में आ जाना है, बिल्कुल स्क्रॉल कर लेना, बिल्कुल लास्ट में आ जाना एंड में। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा पासवर्ड मैनेजर का, तो पासवर्ड मैनेजर पर क्लिक कर देना है। पासवर्ड मैनेजर पर क्लिक करने के बाद आपको अकाउंट शो हो जाएंगे। यहाँ पर Instagram dot com, Facebook dot com, Google dot com. तो हमें फेसबुक का पासवर्ड देखना है। फेसबुक पर आपको क्लिक कर देना है। फेसबुक पर क्लिक करते यहाँ पर आपको स्क्रीन लॉक ओपन करने के लिए बोला जाएगा, स्क्रीन लॉक ओपन कर लेना। और स्क्रीन लॉक ओपन करते ही सामने आपका यूजर नेम और पासवर्ड दोनों शो हो जाएंगे। ये डॉट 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 है, इसके बगल में आई का आइकन बना हुआ है, आंख बनी हुई है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो पासवर्ड आपको यहाँ से दिख जाएगा और कॉपी का बटन भी है, कॉपी भी कर सकते हैं पासवर्ड यहाँ से। तो इस तरह से पासवर्ड आपको मिल जाएगा, करंट पासवर्ड। अब वहाँ पर वापस फेसबुक पर चलते हैं। तो करंट पासवर्ड आपको मिल गया, करंट पासवर्ड यहाँ पर डाल देना है, पासवर्ड चेंज आपका हो जाएगा। लेकिन अब बात कर लेते हैं भाई, काफ़ी ज़्यादा लोग ऐसे होंगे जिनको यहाँ पर पासवर्ड नहीं मिला होगा। अब आपको क्या करना है, नीचे ऑप्शन दिखेगा फॉरगॉट योर पासवर्ड का, तो फॉरगॉट योर पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लग रहा है, लोडिंग हो रहा है, भी आपको दिखाता हूँ। पासवर्ड चेंज करने का जो तरीका है यहाँ से भी आता है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा send code by WhatsApp, send code by SMS.
यहाँ पर दो ऑप्शन है, या तो आप एक कोड आप आपके मोबाइल पर ले सकते हैं यहाँ से, या फिर व्हाट्सएप पर ले सकते हैं। तो दोनों में से कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना। मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ send send code by SMS। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा, कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा तो मुझे एक कोड आएगा। कोड यहाँ पर मुझे सबसे पहले डाल देना है। कोड डालने के बाद आपको पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पर, और वो कोड डालते ही आपको पासवर्ड, करंट पासवर्ड डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्ट आपको न्यू पासवर्ड डालने का ऑप्शन आएगा, मतलब कोड डालते ही आप करंट पासवर्ड के बिना पासवर्ड चेंज कर पाएंगे। तो बैक चलते हैं। ये हो गया पासवर्ड चेंज करने का तरीका यहाँ से। तो इस तरह से आप पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। वैसे दोनों तरीके मैंने आपको बता दिया, चेंज करना है तो चेंज कैसे करेंगे और करंट पासवर्ड डालना है तो करंट पासवर्ड कहाँ पर मिलेगा आपको। तो यहाँ से आपको करंट पासवर्ड भी मिल जाएगा और चेंज भी कर सकते हैं आप। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे comment कर देना, मैं comment में आपका रिप्लाई दे दूंगा। और उम्मीद करता हूँ आपको video पसंद आई होगी। video पसंद आई तो video को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करके जाना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।